नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पल्लवन के गुण को समझने का प्रयास करेंगे। तो आइए दोस्तों, अपने विषय की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, पल्लवन लेखन अपने आप में एक स्वतंत्र विधा है जो किसी व्यक्ति की रचनाशीलता, कल्पनाशीलता आदि को बढ़ाने का कार्य करती है। पल्लवन लेखन सीखकर कोई भी सामान्य व्यक्ति लेखन के क्षेत्र में अपने हाथ आजमा सकता है। अतः पल्लवन लेखन लेखन की शुरुआत करने के लिए प्रारंभिक चरणों में से एक है। इसके लिए सबसे पहले जरूरी है कि पल्लवन के गुणों को जानना। तो आइए दोस्तों, एक एक कर पल्लवन के गुणों को समझने का प्रयास करते हैं। तो पल्लवन का पहला गुण है स्पष्टता। दोस्तों, पल्लवन के लिए यह जरूरी है कि उसका अर्थ स्पष्ट हो। जब तक पंक्तियों का अर्थ स्पष्ट नहीं होगा तब तक दी गई पंक्ति का गूढ़ अर्थ समझ में नहीं आएगा। अतः पल्लवन के लिए सबसे पहला गुण है स्पष्टता। पल्लवन का दूसरा गुण है सरल भाषा। दोस्तों, पल्लवन के लिए यह बहुत जरूरी है कि उसकी भाषा सरल और सहज हो। कभी-कभी होता ऐसा है कि कुछ लोग स्वयं को विद्वान सिद्ध करने के चक्कर में क्लिष्ट शब्दों का प्रयोग कर देते हैं या फिर अलंकार का चमत्कार पैदा करने का प्रयास करते हैं, जिससे अर्थ समझने में कठिनाई उत्पन्न हो जाती है। अतः सरल भाषा में भावों और विचारों को अभिव्यक्त करना सबसे बड़ा गुण है। पल्लवन का तीसरा गुण है क्रमबद्धता। दोस्तों, पल्लवन के लिए यह जरूरी है कि भाव और भाषा प्रवाहपूर्ण हो। इसके लिए जरूरी है कि विचारों में क्रमबद्धता हो। यदि विचार का क्रम टूटेगा तो फिर भाषा के प्रवाह में भी बाधा आएगी, और जब भाषा के प्रवाह में बाधा आएगी तो स्वाभाविक रूप से भाव भंगिमा का स्वरूप भी बिगड़ जाएगा। अतः भाव और भाषा के प्रवाह को बाधित होने से बचाने के लिए पल्लवन में क्रमबद्धता का होना जरूरी है। पल्लवन का चौथा गुण है शुद्धता। तो दोस्तों, पल्लवन के लिए यह जरूरी है कि उसकी भाषा व्याकरण के अनुसार शुद्ध हो। भाषा यदि अशुद्ध होगी तब वह पाठक या श्रोता पर प्रभाव डालने में सक्षम नहीं हो पाएगी। पल्लवन में हमेशा छोटे वाक्यों में लेखन करना ज्यादा अच्छा होता है। इससे अशुद्धियां भी कम होती हैं और भाषा का प्रवाह भी बना रहता है।
पल्लवन का पांचवा गुण है आकर्षक शैली। तो दोस्तों, कहा गया है कि शैली व्यक्तिगत संपत्ति है, अर्थात हर व्यक्ति की अपनी शैली होती है। किसी भी व्यक्ति, किसी भी विषय पर जब कोई वक्ता या लेखक बोलते या लिखते हैं तो वहाँ उनकी अपनी शैली दिखाई पड़ती है। जिस व्यक्ति की शैली में सादगी और ताजगी होती है, वह पाठक या श्रोता पर तुरंत ही अपना प्रभाव जमा लेता है। शैली में एक ऐसा चुंबकीय तत्व होता है कि वह सहज ही किसी को भी अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। अतः पल्लवन के लिए आकर्षक शैली का होना जरूरी है। पल्लवन का छठा गुण है विस्तार। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पल्लवन का अर्थ ही होता है विस्तार, लेकिन व्यर्थ का विस्तार नहीं। यहाँ व्यर्थ विस्तार का अर्थ है अनर्गल और असंबद्ध तथ्यों से, घटनाओं या उदाहरणों के समावेश से। कहने का अर्थ है कि यदि पल्लवन का मुख्य विचार बिंदु यदि साहित्य से संबंधित है तो उसमें खेल, सिनेमा, व्यापार आदि क्षेत्रों की बात करना ही बेकार है। दोस्तों, कहीं की ईंट और कहीं का रोड़ा जोड़कर भानुमति का पिटारा तो बन सकता है, परंतु पल्लवन नहीं। अतः पल्लवन में विस्तार तो अपेक्षित है, पर सार्थक, निरर्थक नहीं। तो दोस्तों, इस प्रकार हमारा आज का यह विषय यहीं समाप्त होता है। आपको यह विषय कैसा लगा कृपया कमेंट में अवश्य बताएं। तो फिर शीघ्र ही मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।